Hi fam, this is Sajid and you are watching my YouTube channel Technical SAZ. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि हमारे Windows 10 को हम कैसे एक्टिवेट कर सकें। बिल्कुल इजी और आसान तरीके से हम आपको बताएंगे कि आप अपने Windows 10 को कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। इसका बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही इजी तरीका है। सबसे पहले आपके सिस्टम में इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए, चाहे वो आप मोबाइल के थ्रू करें या ब्रॉडबैंड या किसी भी और तरीके से आप इंटरनेट अपने सिस्टम में यूज़ करें। हम गूगल क्रोम ओपन करेंगे, एड्रेस बार में टाइप करना होगा हमें Windows 10 TXT। ये हम एड्रेस बार में टाइप करेंगे Windows 10 TXT। ये देखिए सबसे ऊपर वाली साइड है, सबसे फर्स्ट वाली साइड, ये वाली, इसमें क्लिक करेंगे। ये जितना भी कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है एट इको ऑफ, इसका एक कोडिंग है, इसको सबको हम सेलेक्ट ऑल करेंगे। पूरा आप सेलेक्ट कर लीजिए इसको। सेलेक्ट करने के बाद इसको आप कॉपी करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, कॉपी पर जाएंगे, कॉपी कर लेते हैं। अब डेस्कटॉप में एक फ़ाइल बना लीजिए, न्यू में जाके एक टेक्स्ट फाइल हमको बनानी है। याद रखेंगे आप, टेक्स्ट फाइल बनानी है। इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर हमने जो भी कॉपी किया है उसको यहाँ पर हम पेस्ट कर लेंगे। देखिए सारा पेस्ट हो गया। पेस्ट होने के बाद आप इसको करेंगे सेव एस। सेव एस में जाएंगे, यहाँ पर हम इसको फाइल को दूसरे नाम से सेव करेंगे, दूसरे एक्सटेंशन से सेव करेंगे एक्चुअली। यहाँ लिख लेते हैं Windows 10 dot bat, B A T bat, bat इसका एक्सटेंशन रहेगा। कर लेते हैं इसको। अब यहाँ पर हम कर लेंगे सेव। ये देखिए डेस्कटॉप में ये फाइल आ गई हमारी Windows 10 की। अब इसमें हम करते हैं राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद रन एज एडमिनिस्ट्रेटर में जाएंगे, यहाँ पे यस करेंगे। ये देखिए अभी हमारा एक्टिवेटिंग your window लिखा हुआ है। ये जो है सर्वर से कनेक्ट करता है, <clears throat> इसको जो भी सर्वर मिलेगा हमारा Windows 10 Pro को एक्टिवेट करेगा ये। अगर ये पहले सर्वर से कम्युनिकेट नहीं होता है तो उसके जस्ट बाद ये दूसरे सर्वर से कनेक्ट करेगा। अगर Windows 10 के लिए दूसरा सर्वर अवेलेबल है तो ये उसके लिए कनेक्ट करेगा।
ये देखिए फ़र्स्ट सर्वर से फेल्ड हो चुका है। Trying to connect to another server दूसरे सर्वर सर्वर को कनेक्ट करने के लिए अभी कोशिश कर रहा है हमारा Windows 10 एक्टिवेट होने के लिए। थोड़ा सा टाइम यहाँ पे लगेगा आपको 10 से 15 मिनट का। ये देखिए, ये लिखा है प्रोडक्ट एक्टिवेटेड सक्सेसफुली। हमारा Windows 10 जो है सक्सेसफुली एक्टिवेट हो गया है। यहाँ नीचे में लिखा हुआ है would you like to visit my blog, तो हम नो करेंगे, एन प्रेस करेंगे, ऑटोमेटिकली वो क्लोज हो जाएगा। उसके बाद देखिए मैं आपको दिखाता हूँ हमारा Windows 10 एक्टिवेट हुआ है या नहीं। प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, ये देखिए हमारा विंडोज़ is activated. ये आपको अच्छे से दिखाता हूँ, विंडोज़ एक्टिवेटेड, हमारा Windows 10 एक्टिवेट हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।